7.2.6 परिवहन तंत्र में रक्त की भूमी का Roll of Blood in Transport System रक्त क्या है? या उसमें से कौन से पदार्थों का परिवहन होता है? यह जानकारी महज 400 साल पुरानी है कोशिका की खोच के बाद रक्त की कोशिकाओं का अवलोकन किया गया अवलोकन के दोरान रक्त की नलियों में जल जैसे द्रवय में कोशिकाओं बहती हुई नजर आई अतार रक्त के मुख्य दो घटकों का पता चला पहला जल जैसे द्रवय जिसे पलाजमा कहा गया दूसरा रक्त में उपस्थित कोशिकाओं चित्र क्रमांग साथ में देखिए लाल रख्त कोशिकाएं चक्ति जैसी दिख्ती हैं और रख्त में इनकी संख्या अन्ने कोशिकाओं से बहुत अधिक होती है इन में एक प्रकार का पदार्थ हीमोगलोबिन होता है यह लौहयुक्त वर्नक है इसके लोह के साथ मुख्य रुप से ऑक्सिजन का आबंध बनता है अतहा ऑक्सिजन के परिवहन में हीमोगलोबिन की मुख्य भूमिका होती है लगभक संत्यानवे फिस्दी ऑक्सिजन का परिवहन इसी तरह होता है जिन कोशिकाओं में आक्सिजन की सांद्रता कम होती है, वहां आक्सिजन रक्त में उपस्थित हीमोगलोबिन से मुक्त होकर पहुँचती है तथा कोशिकाओं से कारवंडाई आक्साइड रक्त में आ जाती है रक्त में कुछ कोशिकाएं रंगहीन वह अलग-अलग आकार की होती हैं जिनसे हमारा शरीर संक्रमण से सुरक्षित रहता है ये श्वेत रक्त कोशिकाएं हैं शरीर में हलकी खरोंच या कटी फटी जगह पर रक्त के ठक्के के रूप में जमने की प्रक्रियाएं मुख्य रूप से रक्त की एक अन्य प्रकार की कोशिकाओं के समूह प्लेट लेट से होती है इसके फलसरुप घाव भरता है परूंतु ऐसा ही कोई ठक्का हमारे हिर्द है या मस्तिश्क में चला जाए तो हमारे ले घा तक सिद्ध होता है रक्त में ऐसे पदार्थ भी हैं जो रक्त के ठक्के को गला सकते हैं जिनसे कई अहम अंगों के अनावश्यक ठक्के अकसर गल जाते हैं ब्लड यानी खून हमेशा लाल होता है है ना गलत ब्लड अलग अलग रंगों का हो सकता है मनुष्य और दूसरे मैमल्स में ब्लड लाल रंग का होता है जबकि आक्टोपस में ये नीले रंग का होता है ओसिलेटिड आइस फिश में ब्लड बिलकुल क्लियर होता है पैपवा न्यू गिनी में हरे ब्लड वाले शैंक पाई जाते हैं इसलिए ये मत सोचिए कि ब्लड हमेशा लाल रंग का ही होता है इस वीडियो में हम जानेंगे कि ब्लड किस चीज से बना है और ब्लड के अलग-अलग कंपोनेंट्स के क्या-क्या रोल्स हैं ब्लड के components हैं red blood cells, white blood cells, platelets और plasma ब्लड का 55% भाग हलका पीला चिपचिपा liquid होता है जिसे plasma कहते हैं plasma मुख्यता पानी और protein से बना होता है ये शरीर में nutrients, hormones और proteins एक जगा से दूसरी जगा पहुँचाता है plasma शरीर में heat भी distribute करता है लेकिन plasma blood का वो component नहीं है जो blood को लाल, हरा, नीला या clear बनाता है plasma में 92% पानी और पस 8% plasma होता है अमारा लगभग 45% blood red blood cells से बना होता है red blood cells बहुत ही छोटी, biconcave, disc के आकार की cells होती हैं जिने erythrocytes भी कहते हैं ये bone marrow में बनती है और इनमें एक special type का protein होता है जिसमें iron होता है इस protein को hemoglobin कहते हैं hemoglobin की मदद से blood हमारे शरीर में oxygen ट्रांसपोर्ट करता है और hemoglobin की वज़े से ही blood का रंग लाल होता है octopus में एक अलग प्रकार का special protein होता है जिसे hemosinin कहते हैं और ये octopus के blood को नीला बनाता है ice fish के blood में hemoglobin या hemosinin नहीं होता जिसकी वज़े से इनका blood clear होता है white blood cells और platelets blood का बस एक प्रतिशत हिस्सा होते हैं white blood cells हमारे शरीर की योद्धा है ये हमारे शरीर को बाहर से हमला करने वाले विमारी पैदा करने वाले pathogen से बचाती है white blood cells pathogen को दो प्रकार से नश्ट करती है 70% white blood cells phagocytes होती है ये pathogen को phagocytosis की प्रक्रिया से निगल जाती है दूसरी प्रकार की white blood cells lymphocytes होती हैं जो antibodies बनाती है antibodies foreign pathogens के साथ जुड़ जाते हैं और उन्हें जादा फैलने से रोकते हैं आखिर में platelets के बारे में जानते हैं ये blood का एक बहुत छोटा सा हिस्सा होते है platelets blood को clot करने में मदद करते हैं जिससे bleeding रुख जाती है और घाव में infection नहीं हो पाता इस फीडियो में हमने जाना कि blood का color लाल ही होना जरूरी नहीं है blood का color इस बात पर depend करता है कि red blood cells किस चीज से बनी हैं blood में nutrients और heat transporting plasma होता है oxygen transport करने वाले red blood cells होते हैं और blood का एक प्रतिशत से भी कम हिस्सा होती है white blood cells जो pathogens को नश्ट कर देती है आखिर में होते हैं blood को clot करने वाले platelets गिरने पे अकसर bleeding होने लगती है अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तो आपने देखा हुआ कि कुछ देर बाद bleeding अपने आप रुख जाती है क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यूं होता है Actually हमारी body ये खुद बाखुद कुछ इस तरह के पदार्थ बनाती है जो घावों को अपने आप भर सके इस वीडियो में हम जानेगे कि clots यानि खून के ठक के क्यूं और कैसे बनते हैं Clots नहीं बनने से हमारी body तब तक bleed करेगी जब तक कि हमारी death नहीं हो जाती इसके लावा clots, pathogens जैसे बीमारी पैदा करने वाले खतरनाक organisms को हमारी body में खुसने से रोकती है जब हम injured होते हैं तो हमारी skin के ठीक नीचे की blood vessels यानि रक्त वाहिकाइं damage हो जाती है जिससे blood leak होकर tissues में कठा होके bruise बनता है या फिर अगर skin खुलती है तो blood openly बहने लगता है इस तरह की खतरनाक चीज़न रोकने के लिए blood clotting होती है तो आईए हम इसके पीछे की mechanism समझते हैं आईए platelets से शुरू करते हैं platelets छोटे-छोटे cell fragments होते हैं जो हमारे blood के साथ हमारी body में circulate होते रहते हैं जब blood vessel damage हो जाती है तो collagen यानि मजज़ा खुल जाती है open collagen platelets को injured area में attract करती है जहाँ पे ये platelets एक दूसरे के साथ चिपक के bundle के रूप में कठी हो जाती है platelets का ये bundle barrier की तरह काम करता है जो bleeding को रूपता है हाला कि ये barrier उतना मजबूत नहीं होता इससे और ज्यादा मजबूत बनाने का काम हमारे blood में खुली होई fiberonogen नाम की protein करती है ये protein बाहरी chemicals के contact में आके sticky fibrin fibers में convert हो जाती है normally इस तरह की chemicals हमारी blood vessels में नहीं पाय जाते है fibrin fibers मिलक एक जाल बनाते हैं जो सभी platelets को रोक के रखता है और ultimately एक मजबूत clot में convert हो जाता है इसके बाद और platelets, red blood cells और हमारे blood में मौझूद दूसरे components fibrin fiber के बने जाल में अटकते रहते हैं जो clot को और मजबूत बनाते जाते हैं clot bleeding को तो रोकता ही है साथ ही ये pathogens जैसे हानिकारक दत्वों को हमारे शरीर में खुसने से भी रोकता है खुन का थक्का धीरे-धीरे scab यानी पपड़ी में convert होता रहता है जो घाव की healing के समय उसे protect करता है तो क्या आप बता सकते हैं कि scab क्या है ये actually fibrin के जाल में फसी हुई platelets होती है ये आपके घर की sink में फसी होई गंदगी की तरह होती है scab के नीचे जब नई skin बन जाती है तो ये हट जाता है आए जल्दी से एक बार comprehension देख लेते हैं बाहरी chemicals के contact में आते हैं यानि normal healthy blood vessel में ये clots में convert नहीं हो सकते तो हमें उमीद है कि आपने इस वीडियो के जरिये clotting के जादू को समझा होगा oxygen वा carbon dioxide के अलावा रक्त से कई अन्य पदार्थों का परिवहन होता है glucose, calcium, potassium, urea, enzyme, hormone, लवन आदी ऐसे पदार्थ हैं जिनकी रक्त में जाँच की जा सकती है अस्वस्त होने पर डॉक्टर आफशक्ता अनुसार हमारे रक्त की जाँच करवाते हैं क्या आप जानते हैं? कॉलिस्ट्रॉल नामक वसा के बारे में आपने सुना होगा यह हिर्दय की धमनियों में जम जाए तो दिल का दोरा पड़ सकता है परन्तु एक निश्चित मात्रा में हमारे आहर नली की कोशिकाओं के लिए यह बहुत जरूरी है साथ ही हमारी आथ में इसकी उपस्थिती से कई विटामिन का उप्योग हो पाता है अर्थाद हमारे भोजन में एक निश्चित मात्रा में कॉलेस्टराल का होना कतई नुकसान दे नहीं है